अस्सलाम वालेकुम, welcome back to zahra's kitchen. आज हम बनाएंगे healthy tasty potato vegetable sandwich. घर पे बना के तैयार करेंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। ये रेसिपी शुरू करने से पहले मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें। मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हुई तो लाइक करें। चलें अब यहाँ पे ingredients देख लेंगे। यहाँ पे लेंगे three by fourth cup carrot बारीक कटा हुआ, शिमला मिर्च बारीक कटी हुई हाफ cup, एक प्याज बारीक कटी हुई मीडियम साइज़ की यूज़ करें, बारीक कटी हुई हरी मिर्च एक, बारीक कटा हुआ लहसुन दो tbsp, नींबू दो tbsp. यहाँ पे लेंगे स्लाइसेस में कटी हुई प्याज और टमाटर, इसे एक साइड रख लेंगे। यहाँ पे लेंगे, मैंने यहाँ पे लिया है तीन उबले हुए आलू। इसे उबाल के छिलका निकाल के इस तरह से कट लगा लें। ऐसे करने से इसे मैश करने में आसानी हो जाएगी। अब यहाँ पे तीन आलू भी यहाँ पे कट कर लिया है। अब इसे इस तरह से मैश कर ले स्पून के हेल्प से, आप चाहे तो हाथों के हेल्प से भी कर सकते हैं। अब इसे एक साइड रख देंगे। यहाँ पे लेंगे एक पैन, इसमें डालेंगे दो से तीन tbsp cooking oil. इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन दो tbsp, बारीक कटी हुई हरी मिर्च एक, बारीक कटी हुई प्याज एक मीडियम साइज़ की यूज़ करें। थोड़ा सा इसे चला लें एक मिनट तक, ज़्यादा फ्राई ना करें। अब इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च हाफ cup, बारीक कटा हुआ गाजर थ्री बाई फोर्थ cup. इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर लें, ज़्यादा ना जलाएं, सिर्फ लाइटली इसे फ्राई कर लें। अब यहाँ पे डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करें। अब यहाँ पे डालेंगे काली मिर्च पाउडर हाफ tbsp. आप इसे भी थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसे एक मिनट तक फ्राई कर लें, ज़्यादा ना जलाएं, इस तरह से फ्राई कर लें बस। अब इसके फ्लेम को बंद कर देंगे। अब यहाँ पे एक बाउल में इसे ट्रांसफ़र कर लें इस तरह से। अब इसमें डालेंगे मैश किए हुए पोटैटो, जो हमने बॉईल करके मैश कर लिया था, वो यहाँ पे डाल के मिक्स कर दें। वेजिटेबल्स और पोटैटो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस एक से दो tbsp, soya sauce half tablespoon, इसमें mayonnaise three to four tablespoon add करें। जितना mayonnaise ऐड करेंगे उतना टेस्ट आएगा। आपको mayonnaise पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे डालने से टेस्ट अच्छा आएगा। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें।
यहाँ पे फिलिंग बनकर तैयार हुई है। अब यहाँ पे एक ब्रेड की स्लाइस पे इसे स्प्रेड कर देंगे इस तरह से। स्प्रेड करके एक साइड रख देंगे। यहाँ पे और एक ब्रेड की स्लाइस लेंगे, इसमें डालेंगे tomato ketchup. आप चाहे तो इसमें रेड चिली सॉस भी ऐड कर सकते हैं, स्पाइसी चाहते हो तो। अब इसके ऊपर डालेंगे प्याज और टमाटर के स्लाइसेस। टमाटर के स्लाइसेस इस तरह से रख दें। अब यहाँ पे रखेंगे onion slices. जो बीच का पार्ट है ऑनियन का, उसे निकाल दें। इस तरह से ऑनियन के स्लाइसेस रख लें। अब इस पे डालेंगे काली मिर्च पाउडर, स्प्रिंकल कर दें और कुटी हुई लाल मिर्च। आप चाहे तो थोड़ा सा नमक भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें आपको जितना चाहिए उतना cheese ऐड करें। जितना cheese ऐड करेंगे उतना टेस्टी आएगा। अब और एक ब्रेड की स्लाइस पे थोड़ा सा घी लगा लें। घी लगा के इस तरह से एक के ऊपर एक रख दें। अब यहाँ पे लेंगे एक पैन, इसमें थोड़ा सा घी गर्म होने देंगे। अब इसमें डालेंगे हमारा सैंडविच रख के इसके ऊपर कोई भी एक हैवी ऑब्जेक्ट रख दें। इसे लो मीडियम फ्लेम में पकाएं। अब यहाँ पे एक साइड पकने के बाद और एक साइड butter लगा के इस तरह से पलट लें। इसे भी लो मीडियम फ्लेम में कोई भी एक हैवी ऑब्जेक्ट रखें, इस तरह से टोस्ट कर लें। अब यहाँ पे crispy potato sandwich बनकर तैयार हैं। अब इसे निकाल लेंगे। यहाँ पे देखिए कितनी क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। आपको देख के ही पता चलेगा कितनी क्रिस्पी बना है। आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हुई तो एक लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें, आगे दिया हुआ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जो भी मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आएगी आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। इसे एक बार ज़रूर से बना के ट्राई करें। बच्चों को तो अब बना के खाएंगे तो आपका भी ये फेवरेट बन जाएगा।